नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल EXAM ADDA पर। जैसा दोस्तों आप लोग थंबनेल में देख रहे हैं, नई शिक्षक भर्ती की खबर, प्राथमिक शिक्षक भर्ती जल्द, माननीय शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी जी के कथन के अकॉर्डिंग दोस्तों। अभी कुछ दिन पहले ही आपके बस्ती में माननीय शिक्षा मंत्री जी आए थे, तो डीएलएड के कुछ प्रतिनिधिमंडल माननीय शिक्षा मंत्री जी से मुलाकात की। उस मुलाकात में दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर निकल के सामने आई है। इन सभी खबरों के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी आपके अपने चैनल EXAM ADDA के माध्यम से। आगे बढ़ने से पहले जो भी नए मित्र पहली बार अपने चैनल के साथ जुड़ रहे हैं तो आप लोग अपना चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बेल प्रेस कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को शिक्षक भर्ती की तैयारी के साथ साथ शिक्षक भर्ती की भी जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों, जूनियर में एडेड की भर्ती आ गई है अट्ठारह सौ चौरानवे पदों पर। इसके नोटिफिकेशन 18 फरवरी को जारी होने की पूर्ण संभावना है। लेकिन दोस्तों जो जियो जारी हुआ है उसमें कुछ फॉल्ट हैं, उसके वजह से दोस्तों अभी थर्ड मान के चलिए जियो जारी होगा। तो देखते हैं 18 जो फरवरी हो उसको दोस्तों नोटिफिकेशन आता है या नहीं। आइए दोस्तों देखते हैं पूरी खबर क्या है। शिक्षक भर्ती को लेकर बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री से मिले। नई शिक्षक भर्ती को लेकर ऑल बीटीसी वेलफेयर एसोसिएशन के बैनर तले संगठन के प्रदेश अध्यक्ष विकास सिंह एवं प्रदेश महासचिव आयुष शुक्ला के नेतृत्व में बेसिक शिक्षा मंत्री को ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन में कहा गया कि न्यायालय द्वारा स्वीकार किया गया है कि सरकार के पास इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद शिक्षक के खाली हैं। प्रत्येक वर्ष सेवानिवृत्त होने वाले शिक्षकों की संख्या तथा नामांकन में बढ़ोतरी की वजह से अभी भी प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक छात्र अनुपात सही नहीं है। अनुपात को ठीक करने के लिए नई भर्ती की मांग की। जिला अध्यक्ष ने देवेंद्र चौधरी ने बताया कि मंत्री ने आश्वासन दिया कि प्राथमिक में जल्द ही नई शिक्षक भर्ती जारी की जाएगी। अधिसूचना के माध्यम से आप सभी को मिल जाएगी, प्राप्त हो जाएगी दोस्तों सूचना। लेकिन माननीय शिक्षा मंत्री जी ने कहा है कि पंचायत चुनाव के बाद ही कुछ भी प्रक्रिया शुरू होगी। तो इसके अकॉर्डिंग दोस्तों पंचायत चुनाव के बाद आप लोगों के UPTET होंगे, उसके बाद ही नई शिक्षक भर्ती आएगी दोस्तों। और ये जो जूनियर में भर्ती आई है दोस्तों, कुछ सोशल मीडिया पर खबर चल रही है कि छाछठ हज़ार पदों पर भर्ती आ रही है मार्च में दोस्तों। ये खबर दोस्तों निराधार खबर है, क्योंकि बिना UPTET के होने के बाद दोस्तों आप लोगों के प्राथमिक में शिक्षक भर्ती आएगी। दोस्तों ये शत प्रतिशत दोस्तों सत्य बात है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो डीएलएड के बहुत सारे और बीएड के बहुत सारे छात्र बाहर हो जाएंगे। तो दोस्तों सरकार सबका भला चाहती है, इसलिए UPTET के बाद ही नई शिक्षक भर्ती आएगी। दोस्तों आप लोग जो भी हमारे मित्र UPTET नहीं पास हैं तो आप लोग अपने चैनल के साथ जुड़ जाइए। निःशुल्क रूप से दोस्तों आप लोगों की तैयारी कराई जाएगी शानदार रूप से। और शिक्षक भर्ती की जानकारी के लिए आप लोग अपना चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बेल प्रेस कर लीजिए।